हफी हमें एलों कैसे वह आप सभी आप सभी अच्छे होंगे तो फ्रेंड कम करती हो अपने चैनल में आपके चैनल में और फ्रेंड्स आपको पता है कि मैं सपर्षर बींद दुट record जांब Lukado levy उपलते हैं जो फ्रन स्चालींन फसके हूं डेस्टिंग तो करने ही पड़ती है चाहे कितनी भी डेस्टिंग हो लेकिन आकर खुद डेस्टिंग करने ही बहुत ही जुरूरी होती है तो इसी लिए मैं भी अपने रूम की डेस्टिंग करूंगी और मैं आपके साथ शेयर करूंगी वीडियो तो आप सभी इंजॉय करना म मैंने कपड़े वोश किया है और उसके बाद मैंने पूजा की है पूजा के बाद अब मैं फ्री होके क्लीनिंग करोंगी और अगर मैं आपको क्लॉट्स भी वोशिंग दिखाती तो वीडियो पहुत ही जादा लॉग हो जाती इसलिए मैंने इसलिए सोचा कि मैंने कि आपके स सबसे पहले मैं प्रेस करती हूं अपनी जो वी ड्रेस बगारा मैं पहनती हूं ना उसको मैं प्रेस करती हूं यहां पर तो प्रेस गरम थी तो मैंने सोचा कि इसको ठंडी होने देती हूं फिर बाद में यहां पर इसको ना रख दूगी अलमीरा में तो यहां पर मैं पहले ग बिल्कुल भी और मैं रोज यह से जाले उतार देती हूं और यहाँ पर अपना फेस कबर कर रही हूँ क्योंकि मुझे टोड़ा भूल गई थी क्लीनिंग करने के समय तो फिर मुझे याद आया तो मैंने अपना फेस कबर कर लिया और चारो खानों जो भी है चारो खानों के औ सोब वर से मैं ना जाले उतार दोंगी अच्छ जाले उतार ओंगी और यहां पर है पंखा टो पंखा मेरे निजदीकी है बैट के तो मैं ऐसे इसको किलीन कर देती हूं और मैं उसको भी साफ कर रही हूं जाड़ू लगाते समय भी थोड़ी दूल मिटी इसके भी उपर चली जाती है तो यहां पर आगी हुँ मैं विंडो साफ करने के लिए तो यहां पर जाली है यह जाली भी लगी हुई है और एक शीशा भी लगा हुआ है बाहर के तरफ शीशा लगा हुआ है और इस पर भी आपको पता है कि घर के पीछे मेरी window के पीछे ही हमारी थोड़ी जगए है खाली जिसमें हमने बगीचे में सबजी लगा रखी है फूल लगा रखी है जब धूल मिटी आती है तो इसके उपर चिपक जाती है तो जहां पे धूल मिटी आती रहती है ज़ादा तो रोजी क्लीन करना पड़ता है लेकिन कभी-कभी होता है हम सबी डीप क्लीनिंग भी करते हैं तो ये देखिए बाहर के तरफ शीशा है और मेरी निया मेरा हाथ नहीं जा रहा था बाहर की तरफ तो मैं उसको खीच-खीच के साफ कर रही थी कपड़े से और इस तरह मैं दूसरी तरफ भी आगे हूँ दूसरी तरफ भी ऐसे ही मैं साफ करूँगी और सामने अच्छा भी नहीं लगता है जैसे कि धूल मिटी सामने दिखाई देती है ऐसे अच्छा नहीं लगता है तो लेडिस को तो यही होता है कि अपने घर को चमका लें, इसी तरह मैं यहां पर दूसरी साइट भी कर रही हूँ, यहां पर शीशा है, यह भी बाहर की तरफ शीशा है और अंदर की तरफ जाली है, इसको भी मैं कपड़े के साथ ही साफ करूँगी अच्छ से, और आप सबी को मेरे ब्लोग कैसे लगते हैं, मैं फ्रेंड्स कमेंट करके जुरूर बताना, और अगर कोई आप मुझे रिक्वेस्ट भी देना जाते हो वीडियो की, तो मैं जुरूर आप ट्राई करूँगी बनाने की, और मुझे किसी ने रिक्वेस्ट भेजी थी, बोला था कि आप क्लेनिंग ब्लोग बनाओ, सूट मैं ये रिक्वेस्ट उनके लिए है, स्पेशल, उनके लिए मैंने बनाई है, स्पेशल, तो बहुत ही अच्छा लगता है, जब हमें कोई फ्रेंड्स ऐसे बोलते हैं, कि आप ये ब्लोग बनाओ, ये बनाओ, यो देखिए, एसी है, एसी की जाली, देखो कितनी गंदी हो चुकी है, क्योंकि मैं पूरे एवन मंत के बाद आई हूँ, ससुराल में, तो जाली बगारा है, वो साफ भी नहीं हुई थी, तो मैंने अब इसको भी साफ करूँगी मैं, और मिटी जो थी बेड़ पे मैंने वो कपड़े के साथ जाड़ ली है, और यहां पे मैं धो है, ब मेरे से हो सकेगा, मैं आपके लिए, बहुत ही अच्छे अच्छे ब्लोग्स लेके आऊं, आगे भी, और आप सभी का प्यार तो मिलता ही है, तो फ्रेंट्स, आप सभी ऐसे ही प्यार बनाई रखना, और वीडियो को लाइक हो सके तो वीडियो को शेयर भी जरूर करना, फ् यहां पे है, दूसरी साइड मैं, LED साफ करूँगी, यहां पे इसके भी बहुत ही डस्टिंग करने की पड़ी थी, और मैं इसके पीछे भी जाले लगे हुए थे, उसको भी मैंने साफ किया है, तो एक बार तो मुझे यहां से करंट भी पड़ चुका है, अभी डर लगता ह फिर भी मैं हट नहीं रही हूँ, वैसे तो मैंने वायर निकाल दी थी, निकाल कर ही मैं साफ कर रही थी इसको, और यहां पे दूसरी साइड है, काना जी की फोटो है, उसको भी मैं साफ कर रही हूँ, और यह वायर है, यह केवल की वायर है, जो हमने लगाई हुई है, और बाहर की उपर से आई है बाहर के तरफ से अंदर लेकर आई है हम इसको तो यह देखिए चारों कौनों में से मैं ऐसे जाले साफ कर रही हूं और जे बैड के ना साइड पे भी थोड़ा कूडा कठा हो जाता है उसको भी मैंने इसकी मदद से निकाल लिया है और जहां पर मैं बेड के नीचे से लगाऊंगी क्योंकि सारा कच्रा जो है ना जाडू लगाती है तो थोड़ा सा च्रा तो बेड के नीचे चला ही जाता है जैसे बी तैसे चला जाता है एक दिन तो मैंने बैड गुमाकर भी उस नीचे से बहुत ही डस्टिंग निकाली थी और यह करनी पड़ी थी और आप सभी प्लीज इस वीडियो को फुल वोच कर लेना फ्रेंट्स और ये देखिए जाली मैंने साफ कर ली है धोलिया है मैंने जाली को अब मैं इसको वहां पर एसी के उपर लगा दूँगी और मुझे थोड़े से ना एसी के उपर भी बीच में डस्ट किया करो क्यों कि जाड़ू लगाते हैं आप तो सारी धूल मिटी इसके उपर चल जाती है जाली के उपर और उन्होंने बोला था कि एसी ओन करके क्लीनिंग मत करना नहीं तो आपके जाली है वह खराब हो जाएगी उस पर बहुत जारा धूल मिटी आ जाएगी तो मैं इसक चदर बिशाने के लिए और यहां पर लगा रही हूं यह चदर भी मेरी ममा ने मुझे दी थी और मैं इसके ना चारो कोने जो है साइड से ना उसको मैं गाठे लगाके रख दूँगी क्योंकि ऐसे गाठे लगाने से ना चदर खिसकती नहीं है और बहुत ही अच्छा से र चकाहरएं दोगी और आप सभी इंजवाइगे वीडियो को एक हमेर को ने बाकी कमरों में भी मैंने किया है क्योंकि अगर मैं जादा वीडियो दिखाती ना तो वीडियो जादा लौंग हो जाती और आम सभी बोर होते तो इसलिए मैंने चोटी ही वीडियो बनाई है तो दूसरी साइड भी मैं जाले साफ करूंगी अच्छ से और जाले साफ करने के बाद यहां पे है ना जो सोफा है उसके उपर भी जाले पड़ गए थे और मिटी धूल मिटी आ गई थी तो उसको मैं जाड रही थी अच्छ से जाड रही थी ऑप यहां पे मैं अपने रूम के सामने ही जाड लगा रही हूं कूडा निकाल आप सबी को मेरी वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके जरुर बताना अब हमें आपको न्यू ब्लॉग में सारी क्लीनिंग हो चुकी है, मैंने सारी К्लीनिंग कर ली है, तो उसके बाद, अब मैं खाना खा रही हूं, खाना खाने चांब हूं, और मिलते हैं आपको ण्यू ब्लॉग में, तब तक आपको बोलते हैं, बाए, और प्लिस स्पोर्ट करें और वीडियो को फुल वच करें, बाइ